Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS. And आज के इस सेशन में जो कि अभ्यास 2.0 का रीजनिंग का सेकंड सेशन है, इस सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर के जो puzzle से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। I hope आपने प्रीवियस जो हमने वीडियो अपलोड की थी रीजनिंग की उसको भी आप जो है विजिट कर चुके होंगे और उनके जो है जितने भी टाइप के क्वेश्चन हमने उसमें डिस्कस किए हैं उनको भी आपने देख लिया होगा। ठीक है, तो चलिए हम सेशन को शुरू करते हैं। तो आज का जो सेशन है पजल्स का है, P Y Q session from 2023 जो भी सी सेट का एग्ज़ाम हुआ था उससे इनको लिया गया है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि HCS Prelims का जो फास्ट ट्रैक बैच है, ठीक है, जिसको जो कि लाइव बैच है, इसको आप अवेल कर सकते हैं। ये जो है आप अवेल कर सकते हैं फॉर थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। अगर हम प्रीवियस सिलेक्शंस की बात करें तो HCS में abhimanu IAS number one institute है जिसने कि 41 प्लस सिलेक्शन दी है 2021 में और 27 प्लस सिलेक्शन दी है 2022 में। ठीक है, ये 70 जो है फाइव डेज़ का कोर्स है, तो उसको आप अवेल कर सकते हैं फ्रॉम abhimanu IAS. एंड साथ ही साथ देखिए इसमें आपको क्या क्या चीज़ें अवेल हो रही हैं। इसमें आपको ऑफलाइन क्लासेज है, ऑनलाइन क्लासेज है, सी सेट क्लासेज है, पीडीएफ नोट्स हैं, टेस्ट सीरीज़ है और मेंटरशिप, ये सभी चीज़ें आप इसमें अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए अभी हम क्वेश्चंस पे आते हैं डायरेक्टली। यहाँ पे गिवन क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन आपका बॉक्सेस के ऊपर है। बॉक्सेस के ऊपर क्वेश्चन या जो है फ्लोर्स के ऊपर क्वेश्चन आपको यूजुअली देखने को मिल जाएगा। puzzle में एक बहुत कॉमन क्वेश्चन रहता है। ठीक है, इस क्वेश्चन में यहाँ पे क्या गिवन है, इसमें गिवन है कि सात बॉक्स हैं, इनके नाम दिए गए हैं, इनको रखा गया है एक के ऊपर एक। ठीक है, सात बॉक्सेस हैं और इस तरह से, ऐसे नहीं कि सेम ही ऑर्डर में, ठीक है, कि पी, पी के ऊपर क्यू, क्यू के ऊपर आर, इस तरह से नहीं है। ठीक है, तो इसमें बोला गया सबसे पहला पॉइंट कि only four boxes are kept between R and S. देखिए मैं कुछ यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ आपको कि आर और एस के बीच में चार बॉक्सेस हैं। इस तरह से आर है तो आर से आर और एस के बीच में चार बॉक्स, तो किस तरह से आएगा, यहाँ पे मान लो एक बॉक्स आ गया, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है, ये चार बॉक्स आ गए। आर और इसके ऊपर कहीं पे एस होगा तो इनके बीच में कितने बॉक्स आए, चार, और ये खुद दो यहाँ पे बॉक्स बन रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जरूरी नहीं कि आर सबसे नीचे हो या नीचे हो और एस उसके ऊपर हो। इसका दूसरा अल्टरनेट बन सकता है कि एस नीचे हो एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे आर हो, इस तरह से दूसरा अल्टरनेट बन सकता है, ठीक है। टोटल बॉक्सेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपके छः बॉक्स है। देखिए एक और चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ आपको कि बॉक्सेस के जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो उसमें ऐसे भी दिया होगा कि S is four boxes above R, तो इसका मीनिंग क्या होगा, इसको भी आपने समझना है कि आर सबसे नीचे, आर पहले नीचे है, उसे एक बॉक्स, दूसरा बॉक्स, तीसरा बॉक्स और चौथे बॉक्स की जगह यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे एक और बॉक्स होगा उसके ऊपर आएगा, तो इसमें क्या आएगा, यहाँ पे एस होगा, ठीक है। इनके बीच में कितने बन रहे हैं, बिटवीन में बन रहे हैं इनके तीन बॉक्स, ठीक है। जबकि अगर आपको पहले से ही बिटवीन दिया है तो उसका मीनिंग क्या है, आपको उनको सभी बॉक्स को बीच में रखना पड़ेगा, जितना भी आपको गिवन है, चाहे बिटवीन में टू है या बिटवीन में आपको फाइव दी है। अब यहाँ पे हमारे पोजीशन है, आगे देखिए only three boxes are kept between Q and T, Q और टी के बीच में तीन बॉक्स हैं। V is kept at one of the position above P, V P के अबव रहेगी, ठीक है, बट वो इमीडिएट नहीं है, बिल्कुल साथ वाले इमीडिएट में नहीं है, बिल्कुल साथ वाली पोजीशन में। Q is kept one of the positions above V, Q जो है वी के ऊपर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको प्लेस करना चाहूँ तो कैसे प्लेस किया जा सकता है, ऊपर हमें प्लेस करना है। Only two boxes are kept between S and U. देखिए ऑलरेडी हमारे पास जो पॉइंट बने हैं उन्हीं के बीच में हमने क्या करना है, हमने दूसरे पॉइंट को प्लेस करना है। जैसे एस यहाँ पे है तो दो बॉक्स अगर छोड़ के मैं ऐसे करूंगा, यहाँ पे दो बॉक्स इसके बीच में कर दूंगा और यू यहाँ पे कर दूंगा, तो इसका मीनिंग है कि इसमें कितने बॉक्स बने, इसमें मोर देन सेवन बने, हमें चाहिए सेवन। तो इसलिए क्या है कि इसकी पोजीशन जो होगी यहाँ पे ये गलत होगी, ऊपर वाले तरफ नहीं आएगा, इसका नीचे आएगा। तो दो बॉक्स आगे, एक दो और यहाँ पे यू आएगा, ठीक है। सेम इस मैनर में देखिए ऊपर यहाँ पे बनाएंगे तो एक दो और यहाँ पे जो होगा यू आएगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे बोला गया इसमें हमें प्लेस करना है क्यू और टी, जिनके बीच में कितने बॉक्स हैं, इनके बीच में है तीन। तो अगर मान लो मैं टी को यहाँ पे करता हूँ, इसमें कितने आएंगे, एक दो तीन, यहाँ पे क्यू बनना चाहिए। अगर टी को यहाँ पे किया तो एक दो तीन यहाँ पे क्यू बनना चाहिए। बट क्या आएगा इसमें, ये भी हमें प्लेस करना है कि P के ऊपर कहीं पे V है, P के ऊपर कहीं पे V है और V के ऊपर कहीं पे Q है, हमें ऐसे प्लेस करना है। इसका मीनिंग है कि इसमें हम इस यहाँ पे प्लेस नहीं कर पाएंगे। अब अगर मैं यहाँ पे T को रखता हूँ, इसके ऊपर कहीं पे Q को रखता हूँ, तो ये मोर देन सेवन बॉक्सेस बन जाएंगे। इसका मीनिंग है जो पहला सेट है ये गलत बन रहा है, ठीक है। तो इस सेट को हम इग्नोर करते हैं, अभी नेक्स्ट सेट को देखते हैं।
देखिए यहाँ पे सिक्स ऑलरेडी पोजीशंस है। अगर मैं इस जगह पे टी को रखता हूँ तो एक दो तीन ये गलत बन जाएगा। अगर टी को इस जगह पे रखता हूँ तो एक दो तीन, यहाँ पे तीन बॉक्स आ गए और क्यू को ऊपर रखा जा सकता है, क्योंकि क्या था, टी और क्यू के बीच में हमें तीन बॉक्सेस को रखना था, तो जो कि हमने रख दिया। अब आगे देखिए इसमें सेकंड पॉइंट था यहाँ पे कि P के ऊपर V है और V के कहीं पे ऊपर, देखिए Q is kept one of the position of V, तो P के ऊपर कहीं पे V है और V के ऊपर कहीं पे Q है, तो ये पोजीशन इसमें बन रही है। और ये अरेंजमेंट जब बन रहा है तो आप बता सकते हैं इसमें कि कितने बॉक्स रखे गए हैं R और P के बीच में, तो का, कौन सी पोजीशन पर कितने बॉक्स बन रहे हैं इसमें। देखिए R यहाँ पे है, P यहाँ पे है, इनके बीच में रखे गए हैं तीन बॉक्स, तो क्या आएगा, ऑप्शन ए इसका आंसर बनेगा। ठीक है, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। इसमें जो भी आपकी स्ट्रेटेजी है आपकी, देखिए क्योंकि फिक्स कुछ भी नहीं है ना, तो ये बताया गया कि सबसे नीचे वाला बॉक्स है, ना ही ऊपर वाला बॉक्स, ना ही मिडल में कोई भी बॉक्स बताया गया है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस तरह से अरेंजमेंट को बनाना है। ठीक है, आगे देखिए इस क्वेश्चन में क्या क्या बना है। यहाँ पे जो डाटा अरेंजमेंट के क्वेश्चन होंगे वो पिछला तो था आपका बॉक्सेस से रिलेटेड, अब यहाँ पे डाटा दिया है कुछ, उसको अरेंज करना है। इसमें जो भी हमें पहले पोजीशन में दी गई कोई कुछ भी हमें डाटा दिया उसको अरेंज करना है। फिक्स पोजीशन देखने, फिक्स डाटा देखना है कि कौन सा हमें पहले से नोन है। जैसे कि ए, इसमें दिया गया कि ए से लेके जी तक यहाँ पे सात लोग हैं जो कि हर एक दिन starting from Monday and ending on Sunday, ये सात वीक के सात दिन जा रहे हैं म्यूजियम में। ठीक है, बोला गया कि only three people visit between C and B. ये इसमें कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जिसमें कि सी और बी के बीच में कितने हैं, तीन पर्सन है। ठीक है, only two people visit between B and D, B और डी के बीच में दो है। तो हमें सबसे पहले नोन क्या है इसमें, नोन ये है कि सात दिन है और सात दिनों में पहले हम डेज बना लेते हैं। इस तरह से आएगा Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. ठीक है, तो यहाँ पे आपके सात दिन बन गए। अब सबसे पहला पॉइंट जैसे कि बी और सी के बीच में तीन है, तो बी और सी के बीच में तीन आने चाहिए, और सिमिलरली बी और डी के बीच में भी कितने आने चाहिए, दो। बी और डी के बीच में दो और बी और सी के बीच में तीन। मान लीजिए जैसे यहाँ पे अगले पॉइंट्स को भी क्लियरली पढ़ लेते हैं। जैसे कि गिवन है कि G visited immediate immediate before A, G immediate before है ए के, but not on Saturday Saturday और ऑन मंडे। मान लीजिए जैसे अगर मैं जी को यहाँ पे प्लेस करूँ, इधर ए को प्लेस करूँगा तो वो गलत बनेगा। ठीक है, सेकंड जी को अगर यहाँ पे प्लेस किया और ए को यहाँ पे प्लेस किया वो भी गलत बनेगा। इसका मीनिंग है कि जी इस जगह पे नहीं होगा, ना ही मंडे पे होगा। आगे देखिए, E visited immediately before F and F did not visit on Sunday, F Sunday को नहीं जाता।
एफ यहाँ पे संडे को नहीं होगा। और सिमिलरली ई भी क्या होगा, ई सैटरडे को नहीं आएगा। ई कहाँ पे है, ई एफ के इमीडिएट पहले है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें इनको प्लेस करना है। जैसे मान लीजिए अगर मैं बी को यहाँ पे प्लेस करूँगा तो एक दो तीन, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे सी आएगा, ठीक है। बाकी पोजीशंस को देखते हुए हमने इसको बनाया। अब बी अगर यहाँ पे है तो दो पर्सन छोड़ के, दो डेज छोड़ के डी यहाँ पे आएगा, ठीक है, क्योंकि इनके बीच में क्या है, दो दिन का गैप है। और सिमिलरली अगर मैं जी और ए को यहाँ पे प्लेस नहीं कर पाया तो इस जगह तो कर सकता हूँ। और सिमिलरली ई और एफ को कहाँ पे प्लेस करेंगे, जो हमारे पास यहाँ पे अरेंजमेंट रहता है। तो ये इसमें पोजीशंस आई, ये इसका आंसर बनेगा, ठीक है। अगर हम इसका अल्टरनेट भी बना के देखें तो मान लीजिए अगर मान लो बी यहाँ पे है, एक दो तीन सी इधर बना और बी और डी के बीच में दो। अब अगर मैं इसमें रखना चाहूँ बाकियों को तो मैं रख नहीं पाऊँगा, क्योंकि यहाँ पे एक तो क्या आएगा, जी और ए यहाँ पे नहीं है, इस जगह पे आगे। और ई और एफ की अगर हम बात करें तो ई और एफ के लिए यही जगह बचती है जो कि गलत बनेगी, या तो यहाँ पे जी ए होता या फिर ई एफ होता, तो क्या आता, ये सेकंड हमारा अल्टरनेट नहीं बन पाता। तो क्या आएगा इसमें, more than one person visit between F and C, F और सी के बीच में कितने हैं, मोर देन वन। तो देखिए एफ और सी, अब यहाँ पे देखिए हमारा पहला अरेंजमेंट जो गिवन है यहाँ पे एफ और सी के बीच में कितने बन रहे हैं, मोर देन वन बनने चाहिए। मतलब क्या आएगा, इसमें दो आ सकते हैं, तीन आ सकते हैं, चार भी आ सकते हैं। तो हम इस अरेंजमेंट को चेंज करके देखते हैं। इसमें तीसरा अरेंजमेंट जो बन रहा है वो इस तरह से बनेगा। अगर मैं बी को इस जगह पे रखता हूँ सेकंड प्लेस पे, बी यहाँ पे आ गया और एक दो तीन इस जगह पे सी को बना देते हैं, ठीक है, ये सी बन गया। अब इसके बीच में मुझे प्लेस करना है बी और डी, तो यहाँ पे आ गया डी, ठीक है। फिर मैं अगर बाकी जगह प्लेस करना चाहूँगा तो नहीं कर पाऊँगा बाकी पर्सन्स को, तो ये अरेंजमेंट गलत है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं बी को नीचे रखूँगा तो वो भी गलत बनेगा। इसका मीनिंग है कि हमें जो यहाँ पे अरेंजमेंट किया है वो इसकी पोजीशन को गलत बनाया। अब देखिए इसमें नेक्स्ट अगर हम देखें, इसी अरेंजमेंट को इस तरह से भी बनाया जा सकता है, क्योंकि हमें इस इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करना है। तो बी की पोजीशन अगर मैं ऊपर से तीसरे नंबर पे रखता हूँ, ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पे वन टू थ्री, इधर मैं तीन का गैप लेके सी को यहाँ पे प्लेस करता हूँ, ठीक है, और साथ ही साथ दो के गैप लेके डी को यहाँ पे प्लेस करता हूँ। तो ये बाकी चीज़ें तो सेटिस्फाई कर रहा है, बट यहाँ पे देखिए ई और एफ को हम कहाँ पे प्लेस कर पाएंगे। अगर ई इधर होगा और एफ यहाँ पे होगा तो इसमें हम बता बना पाएंगे जी और ए को, तो जी एंड ए इस तरह से आ जाएगा, ठीक है।
अब इसमें हमारे पास क्या सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं? क्या एफ और सी के बीच में मोर देन वन पर्सन बन रहा है? मोर देन वन मतलब एक से एक से ज़्यादा बनने चाहिए, एक से ज़्यादा दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं। तो उसमें कितने बन रहे हैं? जैसे यहाँ पे एफ है और यहाँ पे सी है, कितने बन रहे हैं? चार पर्सन बनने के बीच, इसके इनके बीच में। इसी का एक और अल्टरनेट बन सकता है, उसको भी हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि नीचे से अगर मैं बी को तीसरे नंबर पे रखता हूँ और वन टू थ्री यहाँ पे सी को रख दिया और बी और डी के बीच में दो पर्सन्स का गैप, तो डी इधर आ जाएगा। और सिमिलरली अगर मैं इस जगह पे ई और एफ को रखता हूँ, यहाँ पे आ गया ई और यहाँ पे आ गया एफ, तो इस केस में हमारे पास क्या बनेगा? जी और ए इधर बनेगा, जो कि गलत बन जाएगा। सिमिलरली ई और एफ को अगर नीचे रखेंगे वो भी गलत बनेगा। इसका मतलब है ये केस हमारा गलत है और ये केस हमारा सही बन रहा है। तो हमें क्या करना है इसमें, हमें बताना है इसमें कि वेंसडे को म्यूजियम कौन जा रहा है। तो वेडनेसडे देखिए यहाँ पे इस जगह पे जा रहा है बी, ठीक है, तो बी की ऑप्शन बन रही है सी, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया आ गया होगा। इसमें हमारे मल्टीपल इस तरह से जो है अल्टरनेट बनेंगे, ठीक है। तब आन की उसको आप इसको गो थ्रू कर सकते हैं क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन ये फ्लोर्स के ऊपर है। पिछला हमने क्वेश्चन देखा था बॉक्सेस के ऊपर, ये फ्लोर्स के ऊपर है, थोड़ा सा उनसे मिलता जुलता है। तो यहाँ पे देखिए इसमें गिवन है यहाँ पे कि आठ लोग हैं, ठीक है, जो कि डिफरेंट फ्लोर्स पे रहते हैं एक बिल्डिंग के, जिसमें कि लोअर मोस्ट फ्लोर जो है बिल्डिंग का उसको कहा गया है लोअर फ्लोर नंबर वन, ठीक है, जिसको हम यूजुअली ग्राउंड फ्लोर बोलते हैं, उसको नंबर वन फ्लोर बोला गया है। उसके अबव जो फ्लोर है वो सेकंड फ्लोर, ठीक है, और उसके अबव जो फ्लोर है उसी तरह से चलता रहेगा थ्री फोर फाइव, और जो टॉप मोस्ट फ्लोर है उसको क्या कहा गया है, फ्लोर नंबर एट। तो इस केस में आप क्या करेंगे, आठ फ्लोर बना लेंगे, जो कि हमें पहले से पता है, ठीक है। तो एक और यहाँ पे बना लेते हैं, one two three four five six seven and eight, eight floors आगे। अब हमने कंडीशन को यहाँ पे प्लेस करके देखना है। जैसे कि सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे गिवन है कि K lives on even number floor, K even number floor पे, तो इवन नंबर फ्लोर मतलब दो चार छः आठ, इनमें से कहीं पे भी एक जगह पे के आएगा, ठीक है। तो पहले अल्टरनेट में के को यहाँ पे रख दो, दूसरे दूसरे अल्टरनेट में के को यहाँ पे रख दो, तीसरे अल्टरनेट में सिक्स पे और चौथे अल्टरनेट पे के को इधर एट पे रख देते। नेक्स्ट है इसमें कि only three people live between K and Q, K और क्यू के बीच में तीन, वन टू थ्री, यहाँ पे क्यू आ जाएगा। सिमिलरली वन टू थ्री यहाँ पे क्यू आ जाएगा, ठीक है, नीचे नहीं बना सकते इस केस में, वन टू थ्री यहाँ पे क्यू आ जाएगा, और नेक्स्ट में देखिए वन टू थ्री यहाँ पे क्यू होगा। आगे पॉइंट है N lives immediately above P and immediately below M, N पी के इमीडिएट अबव है और इमीडिएट बिलो है एम के, ठीक है। ये सेट आप देखिए यहाँ पे M N P, M N P इस तरह से रखा जा सकता है, और सिमिलरली एम एन पी, ठीक है। आगे देखिए इसमें J lives immediately above L, J immediately above है एल के, और जे कहाँ पे नहीं है, do not live on odd number floor, J odd number floor पे नहीं है। अगर मैं यहाँ पे प्लेस करना चाहूँ तो जे को कहाँ पे प्लेस कर सकते हैं, इस जगह पे जे लिव, जे है इमीडिएटली अबव एल। सिमिलरली इस केस में देखिए थर्ड नंबर पे जे नहीं बनेगा तो जे सेकंड पे बन सकता है और पहले फ्लोर पे एल बनेगा, ठीक है। इस केस में देखिए जे और एल, और इस केस में देखिए यहाँ पे इसमें भी आपका सेकंड फ्लोर पे बनेगा और पहले फ्लोर पे एल बना, ये अरेंजमेंट बना। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट इसमें बोला गया है कि more than two people live between R and K, more than two, दो से ज़्यादा होना चाहिए आर और के के बीच में, आर और के के बीच में दो से ज़्यादा होना चाहिए, तो इस केस में तो नहीं बन रहा, पहला केस गलत है। इस केस में देखिए आर और के इसमें भी नहीं बन रहा क्योंकि बिल्कुल साथ में आ रहा है, मोर देन टू बनना चाहिए। इस केस में देखिए ये आर नीचे बना, ठीक है, इसमें बन रहा है, बट यहाँ पे एक और चीज़ है कि J is on one of the floor below K, K से नीचे बनना चाहिए जे, बट इसमें तो के के ऊपर बन रहा है, इसलिए ये केस भी गलत है। इसका मतलब है कि हमारे पास जो लास्ट केस है वही बनेगा। तो आर और के के बीच में कितने बनना चाहिए, मोर देन टू पीपल, तो इसमें कितने बन रहे हैं, चार पीपल बन रहे हैं। अभी हमें आंसर क्या करना है, हमें आंसर करना है कि how many people live between L and P. L यहाँ पे है और पी ये है, इनके बीच में कितने बन रहे हैं, तीन लोग बन रहे हैं, मतलब कौन सी ऑप्शन, डी ऑप्शन, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ गया होगा फ्लोर्स का क्वेश्चन किस तरह से करना है। अल्टरनेट्स को जरूर बनाएं, क्योंकि क्या होता है कि हमें लगता है जो भी, जैसे इसमें देखिए सभी जगह इसको प्लेस कर चुके थे, ठीक है, बट हमारे पास जो था इसमें कंडीशन अगर हम सेटिस्फाई नहीं करेंगे तो हमारा आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें दिया गया है कितने लोग हैं, अविन, मंदार, सारंग, सरफराज, बलराम, समीर, ये सिक्स फ्रेंड्स हैं जिन्होंने इन्वेस्ट किया है म्यूचुअल फंड्स में और एफडी में, फिक्स्ड डिपॉजिट या दोनों में ही, ठीक है। फिर बोला गया कि only two friends have not invested in mutual fund, मतलब चार ने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि इसके थ्रू भी हम देख सकते हैं कि ये कंडीशन बनी ना, तो कंडीशन को हमें सेटिस्फाई करना है। Balram has invested in mutual fund and also in FD, तो बलराम पहला पॉइंट है, देखिए बलराम जिसने म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट किया है एज वेल एज एफडी में भी इन्वेस्ट किया है, ठीक है, दोनों में ही इसमें इन्वेस्ट किया है। Only one other friend has invested both in mutual fund and fixed deposit. तो क्या आएगा हमारे पास, जो सेकंड फ्रेंड हमें बनाना देख, देखना है इसमें जिसने कि दोनों में ही जो है इन्वेस्ट किया है। Sarang has not invested in mutual funds. Sarang ने किसमें इन्वेस्ट किया है? इसने किया है सिर्फ एफडी में इन्वेस्ट, ठीक है। और Sameer does not have invested in fixed deposit. तो समीर ने किसमें इन्वेस्ट किया है? समीर की अगर हम बात करें, इसने फिक्स्ड डिपॉजिट में नहीं किया, मतलब इसने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है, ठीक है। Sarfaraz has invested in only one of the two, ठीक है। तो सरफराज ने किसमें इन्वेस्ट किया है? सिर्फ एक में ही किया, दोनों में से एक में, ठीक है। तो सरफराज के बारे में अभी हम क्लियरली नहीं कह सकते, बट आगे दिया गया इसमें कि Mandar has invested only in fixed deposit. Mandar जो है इसने कहाँ पे इन्वेस्ट किया है? Only in fixed deposit. तो हमें क्या चाहिए था? हमें चाहिए था कि म्यूचुअल फंड में चार बनते हैं, ठीक है। देखिए इसमें फिक्स्ड डिपॉजिट वाले तीन बन गए, ये आ गया। सरफराज के बारे में ये क्लियर नहीं है कि म्यूचुअल फंड में किया है या एफडी में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक जो अविन रहता है, अविन की अगर हम बात करें तो अविन के बारे में क्लियर नहीं है। देखिए ये जो चार फ्रेंड्स हैं इन्होंने सिर्फ एक एक में ही इन्वेस्ट किया है, इसने भी एक में किया है, इसने भी, इसने भी और इसने भी, बट बलराम ने किया है दो में, और अभिन भी क्या करेगा, अभिन भी दो में ही इन्वेस्ट करेगा। अगर हम क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन में जो पूछा गया कि who the other than Balram has invested in both mutual fund and fixed deposit, किसने जो है दोनों में ही इन्वेस्ट किया है? बलराम ने तो किया है, दूसरा कौन बनेगा? अविन। वो तो हमारा आंसर बन रहा है, बट हमें फाइंड आउट करना है इसमें कि ये सरफराज का क्या आएगा। सर ऐसे अगर मान लो क्वेश्चन आ जाए कि सरफराज ने किस में इन्वेस्ट किया, तो देखिए म्यूचुअल फंड वाले कितने बन रहे हैं, म्यूचुअल फंड वाला एक, दूसरा अविन बना, तीसरा बना इसमें समीर, तो चौथा कौन सा बनेगा? सरफराज ने, क्योंकि दोनों में से एक में इन्वेस्ट किया है तो क्या आएगा, म्यूचुअल फंड वाला चौथा ये बनेगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे पॉइंट जो मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि ओनली टू, सॉरी यहाँ पे था only two friends have invested in one of the two, ठीक है, मोर देन फोर नहीं है, और only one friend has invested in both mutual fund and fixed deposit, ठीक है। और जो म्यूचुअल फंड में डिपॉजिट करने वाले हैं वो कितने बनेंगे, वो चार से ज़्यादा नहीं बनेंगे, ठीक है। तो क्या आएगा सरफराज का, सरफराज का बनेगा इसमें फोर, सॉरी म्यूचुअल फंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का।
और इस क्वेश्चन में गिवन क्या है कि seven girls travel travelling from Mumbai to other cities. Cities कौन सी हैं? पुणे, बेंगलोर, इंदौर, कोलकाता। ठीक है, किस किस से जा रही हैं? बस से, ट्रेन से और फ्लाइट से। तीन मीडियम है, तीन मोड हैं जिसके थ्रू ये जा रही हैं। Not more than two girls have travel to the same city. Same city को दो से ज़्यादा नहीं जा रही हैं। तो सात गर्ल है, सात में से किस तरह से जाएंगी? देखिए मान लो पहली सिटी में जा रही हैं दो, दूसरी सिटी में भी दो जा रही हैं, तीसरी सिटी में भी दो जा रही हैं, तो क्या होगा फिर एक जो बची वो चौथी सिटी में जाएगी। ठीक है, तो कहीं ना कहीं पे यहाँ पे गिवन भी होगा कि कोई एक लड़की है जो कि एक ही सिटी को जा रही है, मतलब एक ही लड़की जा रही है वहाँ पे। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कि only one girl travel to Kolkata, और वो किससे जा रही है? ट्रेन से। अभी हमें इस डाटा को अरेंज करना है, किस तरह से करेंगे वो देखेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे बोला गया है कि not more than two girl travel to the same city, only one girl travel by flight. Flight से सिर्फ, सिर्फ एक ही जा रही है। Shweta and Madhura travel to the same city but by different modes of transport. Shweta और मधुरा ये सेम सिटी जा रही हैं, सिटी इनका सेम है बट किससे जा रही हैं? ये जा रही हैं डिफरेंट जो मोड से। ठीक है, इनकी सिटी अभी गिवन नहीं है। आगे देखिए, Farah travel by train to Indore. Farah जो है वो ट्रैवल कर रही है किससे? इंदौर जा रही है बाय ट्रेन। ठीक है, फ्लाइट का याद रखना आपने कि एक था उसमें। ठीक है, और एक लड़की है जो कि कोलकाता जा रही है। और आगे है कि only one girl travel to Kolkata, Kolkata वाली एक ही लड़की है। ठीक है, इसका हमें पता है कि ये ट्रेन से जा रही है, नाम नहीं पता बट इसका मीडियम पता है कि कहाँ पे किसके थ्रू जा रही है। Only two girls Madhura and Deepa travel by bus. देखिए ओनली टू गर्ल्स बोला है, पहले से इसमें जो है कंडीशन लगा दी कि सिर्फ दो ही लड़कियां जो कि बस के थ्रू जा रही हैं। तो बस के थ्रू जाने वाली एक तो मधुरा आ गई, ठीक है, जो कि बस से जा रही है, और दूसरी कौन सी जा रही है? दूसरी जा रही है दीपा। तो यहाँ पे क्या आएगा, इसके नेक्स्ट में हम दीपा लिख देते हैं, और दीपा और मधुरा जो है बस से जा रही है, ये बस वाले कंप्लीट हो गए। ठीक है, आगे देखिए इसमें बट टू डिफरेंट सिटी, इनका ध्यान रखना कि ये अलग अलग सिटीज़ को भी जा रही है। Kalpana travels to Bangalore but not by flight. देखिए तीन मीडियम थे जिसमें कि बस वाले दो बन रहे हैं, फ्लाइट वाला एक बन रहा है, और एक जो बचा इसमें ट्रेन्स, ट्रेन से कितने बनेंगे? तो देखिए ट्रेन से जाने वाले बनेंगे चार। ठीक है, अब अगर हम बात करें कल्पना की, वो बेंगलोर जा रही है बट वो फ्लाइट से नहीं जा रही है, बस से भी नहीं जाएगी, तो किससे जाएगी? वो जाएगी ट्रेन से।
ठीक है, बेंगलोर और ट्रेन। ठीक है, देखिए कितने बने इसमें, ये सिक्स बन गए, यहाँ पे एक गैप है, एक को हम छोड़ देते हैं। फिर इसके आगे है रानी ट्रेवल्स टू इंदौर, रानी करती है ट्रैवल इंदौर को, ये रानी आ गई, ट्रैवल करती है इंदौर, और इसका भी हमें मीडियम नहीं पता। ठीक है, आगे है Amrita does not travel by flight, Amrita travel नहीं करती फ्लाइट से, तो किससे करेगी, ट्रेन से ही करेगी। ठीक है, Shweta uses the same transportation as Farah, तो श्वेता और फरा किससे ट्रैवल कर रही हैं, ये फरा ट्रैवल कर रही है ट्रेन से, तो श्वेता भी किससे करेगी, ट्रेन से। अब देखिए यहाँ पे ट्रेन वाले कितने बने, वन टू थ्री, चार ट्रेन वाले बन गए, तो एक जो बचा वो फ्लाइट वाला ही बचेगा। ठीक है, अभी फ्लाइट वाला कौन सा है, रानी। ठीक है, अब हमें यहाँ पे नाम को प्लेस करना है और यहाँ पे सिटी को प्लेस करना है। तो इसमें देखिए इन दोनों के बारे में गिवन था कि ये दोनों क्या करती हैं, ये दोनों सेम सिटी जा रही हैं। सेम सिटी मतलब कौन सी सिटी, पुणे सिटी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे दो ये बन गए, ठीक है, दो इंदौर वाले बन गए, तो दो बेंगलोर वाले बनने चाहिए। तो कोलकाता के जस्ट नीचे जो दीपा है वो बेंगलोर जाएगी, और यहाँ पे कौन आएगा, यहाँ पे आएगी अमृता, और इसका जो है सिटी कौन सी है, कोलकाता, और वो जो है ट्रेन से जा रही है। ठीक है, तो अभी हमारे पास सभी चीज़ें आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, हमें देखना है इसमें कि which girl city and mode of transportation combination is correct, कौन सा सही है। सबसे पहले देखिए कल्पना ट्रेन बैंगलोर, कल्पना बैंगलोर ट्रेन, ये बन रहा है हमारा पहला सेट बन रहा है इसका, तो ये सही बन रहा है। ठीक है, देखिए रानी बस इंदौर, तो क्या रानी बस इंदौर है, रानी इंदौर जा रही है बट किस में, फ्लाइट में। मधुरा ट्रेन पुणे, मधुरा बस से जा रही है पुणे, तो मतलब अगले जो पॉइंट्स हैं जितने भी वो गलत हैं, तो ऑप्शन ए इसका आंसर बन रहा है। ठीक है, तो ये थे हमारे क्वेश्चन। आई होप आपको ये समझ आ चुके होंगे। जो भी मैंने इसमें तरीके बताए वो भी आपको समझ आ चुके हैं। सिंपली हमें क्या करना है, डाटा को अरेंज करना है, डाटा को लिख के उसको अरेंज करना है। ठीक है, and that is all for now. Previous video को भी एक बार गो थ्रू कर लेना और इस वीडियो को गो थ्रू कर लेना अच्छे से। एंड uh, जाने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि uh, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you so much.